Hello and welcome to this video guys. So guys ये हमारे playlist का दूसरा वीडियो है जो कि हम जिस चैप्टर में हम लोग कर रहे हैं work and energy, ये class 9 का एक चैप्टर है। इससे पिछले वीडियो में हमने वर्क के बारे में बात किया था, वर्क क्या होता है, वर्क के टाइप्स क्या क्या होते हैं और वर्क का न्यूमेरिकल्स भी हमने कुछ कुछ किया था बोर्ड्स लेवल के, ठीक है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ यहाँ आई बटन पर क्लिक करके अभी जाकर वो वीडियो पहले देख लो, तभी जाकर आपको आज का वीडियो समझ में आएगा। तो इस playlist में हम लोग कई सारे videos बनाने वाले हैं और उन सारे videos का एक playlist बनेगा और वो playlist आप जाकर सारा चैप्टर, पूरा चैप्टर आप रिवाइज कर सकते हो। आप अगर ये इस playlist को अच्छे से देख लेते हो तो आपको और कुछ भी करने का जरूरत नहीं पड़ेगा इस चैप्टर से रिगार्डिंग। आपको सिर्फ और सिर्फ ये playlist ध्यान से देखना है और जो न्यूमेरिकल्स मैं बताऊंगा उसको आपको रिवाइज कर लेना है बस, और आपको टाइम टू टाइम रिवाइज कर लेना है। जब आप रिवाइज करो तो वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर लो, ठीक है। तो आज की वीडियो में गाइस हम लोग बात करेंगे, जो videos गाइस, ये वाला जो वीडियो है ये पार्ट टू है गाइस, और इससे पहला वाला वीडियो जो था वो था सिर्फ वर्क के बारे में। आज हम बात करेंगे energy के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं energy के बारे में। आ, अगर आप पिछला वीडियो देख लिए हो तो आपको पता होगा, पिछले वीडियो के सबसे पहले पार्ट में मैंने दो क्वेश्चन पूछा था कि अगर आप जैसे दिन में बहुत सारे काम करते हो, ठीक है, लेकिन काम करने के लिए क्या चाहिए, हमें energy चाहिए, तभी तो हम काम कर पाएंगे। अब energy चाहिए का मतलब क्या होता है, जैसे कभी कभी क्या होता है, कभी कोई बोरिंग काम होता है या काम करने का मन नहीं होता, बोलते ना अच्छा नहीं लग रहा, energy नहीं है बॉडी में, काम नहीं कर पाएंगे। और कभी कभी एक्साइटमेंट होता है तो कभी कभी देखते हैं हम लोग कि बहुत एक्साइटेड होता है क्रिकेट खेलने का टाइम। जैसे क्रिकेट खेलने का टाइम अगर हम लोग को बोले तो अचानक से energy आ जाता है बॉडी में, हम लोग पूरा एकदम काम करने के लिए, मतलब क्रिकेट खेलना भी तो एक तरह का काम ही है ना, तो काम करने के लिए हम लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं, energy आ जाता है। तो काम जो करते हैं हम वो किसके बदौलत करते हैं, energy के बदौलत। अगर energy ही ना हो तो हम लोग काम कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। तो energy ही जो होता है वही काम करने में हम लोग को मदद करता है। जब energy ज़्यादा होता है तो वो हम लोग को ज़्यादा काम करवाता है और energy कम होता है तो हम लोग कम काम कर पाते हैं, ठीक है। जैसे कोई मरीज होता है तो उसके अंदर बॉडी में energy कम होता है तो वो काम नहीं कर पाएगा, फिर वो खाएगा पिएगा, बॉडी में इंक्रीज करेगा energy, उसके बाद वो काम कर पाएगा, ठीक है। तो I hope कि energy वाला कंसेप्ट क्लियर होगा आपको। अभी बोलचाल की भाषा में, अभी हम लोग फिजिक्स के लैंग्वेज में भी देखेंगे कि energy को क्या बोलते हैं और इसको डिफाइन कैसे करते हैं, इसको न्यूमेरिकल्स में कैसे दिखाते हैं, इसका इक्वेशन क्या होता है, हम लोग सब कुछ इस वीडियो में बात करेंगे। तो बस बस आप इस वीडियो में बने रहिए, ठीक है। सो गाइस energy क्या है, तो इसको समझने के लिए हम लोग ऐसे बोल सकते हैं कि आपको मैं कई सारे एग्जांपल देता हूँ। जैसे कि आ, जैसे मान लेते हैं कि जो बॉल होता है, क्रिकेट बॉल, जब वो कहीं कोई उसे थ्रो करता है, अब वो थ्रो करने के बाद क्या होता है, उस बॉल में कुछ energy स्टोर हो जाता है। अब वो बॉल स्टोर हो जा energy स्टोर होने के कारण जब वो किसी विकेट के साथ जाकर टकराता है तो वो विकेट क्या होता है, बहुत दूर जाकर गिर जाता है। तब यह क्या हुआ, इसने उस विकेट पे जो बॉल है उसने विकेट पे कुछ काम किया। अब काम करने के लिए क्या होता है, energy चाहिए होता है, और वो energy होता है हम लोग के पास बॉल के पास। तो इस तरह से बहुत सारे एग्जाम्पल है। जैसे किसी बॉल को हम लोग ऊपर रखते हैं, जैसे ऊपर ले जाते हैं, जब छोड़ देते हैं तो वो अपने आप नीचे चला जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, उसके पास एक energy स्टोर है। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ बहुत सारे एनर्जीज है, तो हम लोग सारे energy के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं energy के डेफिनेशन के बारे में। तो energy को हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं, तो इसको ऐसे बोलते हैं, the ability of डूइंग वर्क, ठीक है, किसी भी काम को करने की क्षमता, क्षमता मतलब कैपेसिटी, एबिलिटी कितना है आपके पास, आप कितना, कितना कर सकते हो क्या काम। जैसे कि मान लेते हैं कि कोई छोटा बच्चा है तो उसके पास क्या है, कम Energy है, तो वो छोटे-छोटे काम कर सकता है, ठीक है। लेकिन कोई बड़ा आदमी है, ताकतवर आदमी है, तो उसके पास ज़्यादा Energy स्टोर है। अब ज़्यादा Energy होने के कारण क्या है, वो ज़्यादा बड़े-बड़े काम कर सकता है। सिंपल सा बात है कि Energy क्या है, सिंपल सा काम करने का क्षमता, कितना एबिलिटी है उसमें काम करने का। ज़्यादा क्षमता है, ज़्यादा एबिलिटी है तो ज़्यादा काम करेगा, बड़ा-बड़ा काम करेगा, और कम एबिलिटी है तो वो छोटा-छोटा काम करेगा। सिंपल सा बात है। तो इसको हम लोग लिख देते हैं, डिफाइन कर देते हैं, द एबिलिटी और capacity, ability of doing work, doing work. और वर्क का आपको डेफिनेशन, वर्क का आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए पिछला वीडियो में। तो वर्क का मतलब होता है किसी बॉडी को डिस्प्लेस करना, सिंपल सा बात है। तो the ability of doing work is known as क्या है, Energy, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ Energy के बारे में बात करेंगे। तो ये जो होता है इसको हम लोग अगर हिंदी में लिखे तो इसको ऐसे लिखते हैं, कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। आप नोट्स का बिल्कुल टेंशन ना लो, जब ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तो इस चैप्टर का पूरा पूरी नोट्स आपको मिल जाएगा एग्जाम के बेसिस पे, मतलब एग्जाम में आपको किस तरह से लिख कर आना है, न्यूमेरिकल्स कैसे कैसे पूछे जाते हैं, सारा कुछ। अभी बस आप कंसेप्ट समझो। तो Energy क्या है, कुछ नहीं है, बस कार्य करने की क्षमता, बस कार्य करने का कितना एबिलिटी है किसी के पास, उसी को हम लोग कहते हैं Energy, ठीक है। अब Energy के बहुत सारे फॉर्म्स होते हैं, हम लोग सारे फॉर्म्स के बारे में अभी जान लेते हैं। सो गाइस एक और एग्जांपल अगर ले तो उसमें क्या है कि मान लेते हैं कि किसी एक हथौड़े को हम लोग उठाते हैं और उसके बाद किसी कील पर उसे ठोकते हैं, तो क्या है इस हथौड़े के पास कुछ Energy स्टोर है, तभी तो वो जब उस कील पर ठुकाता है तब क्या होता है, वो कील अंदर चला जाता है, ठीक है। उसी तरह से और एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं, जैसे बच्चों का जो वो चाबी वाला खिलौना होता है, उस चाबी में जब वो चाबी को, उस खिलौने में जब वो चाबी को घुमाता है और वो जब उसे छोड़ देता है तो गाड़ी क्या होता है, अपने आप आगे बढ़ता है। तो उस चाबी के घुमाने से क्या हुआ, उस बाइक में या फिर उस गाड़ी में कुछ ना कुछ स्टोर हो गया Energy. अब वो Energy क्या हुआ, उसको वर्क कराया, Energy ही तो वर्क कराता है। तो Energy जब हो गया तो वो Energy क्या किया, गाड़ी को पुश करने लगा, ठीक है। तो जब भी किसी के पास Energy होता है वो काम कर सकता है, सिंपल सा बात है। या फिर बोल सकता है कि काम करने के लिए Energy जरूरी है। सो गाइस इसी टॉपिक में एक और आपके पास कंसेप्ट है, वो भी समझ लो। जैसे कि गाइस जब कोई बॉडी या फिर कोई भी आदमी किसी, जब किसी बॉडी पे Energy स्टोर रहता है तो वो काम कर सकता है, यहाँ तक तो क्लियर है। अब वो जब काम करता है, मान लेते हैं वो किसी और बॉडी को टकराता है, किसी और बॉडी को धकेलता है, तब वो क्या होता है, उस पे के पास जो Energy रहता है वो Energy दूसरे बॉडी के पास ट्रांसफर हो जाता है। और ये चीज अगर बार-बार होगा तो Energy बार-बार ट्रांसफर होगा, और एक टाइम पर क्या होगा, इस बॉडी के पास, पहले वाले बॉडी के पास Energy खत्म हो जाएगा और वो थक जाएगा, वो काम और नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये जो Energy होता है ये एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफर हो जाता है। अब हम लोग पढ़ लेते हैं इसके यूनिट के बारे में। तो Energy जो होता है वो क्या है, कार्य करने की क्षमता है, या फिर work, the ability of work, doing work. तो क्या है, इसका भी ऐसा यूनिट जो होगा, यूनिट जो होगा इसका भी इसको भी हम लोग क्या बोल देंगे, ऐसा यूनिट मान लेते हैं, इसका भी क्या हो जाएगा, वही होगा जो फिर वर्क का होगा। तो क्या होता है वर्क का, आई होप कि आपको याद हो, जूल, और इसको हम लोग डिनोट करते हैं जे से। सिंपल है। अच्छा, इसको हम लोग कभी-कभी ना बिजनेस पर्पज से या फिर इसको हम लोग बोलते हैं, आ, हाँ बिजनेस पर्पज से या फिर व्यापार व्यापक रूप में बड़े यूनिट के रूप में हम लोग इसको किलो जूल के रूप में माप सकते हैं, ठीक है। और बिग यूनिट बोल सकते हैं या फिर लार्जर यूनिट, लार्जर स्केल में मापने के लिए तो इसको हम लोग मापते हैं किलो जूल में, ठीक है। जैसे ग्राम होता है उसका किलोग्राम होता है तो वो किलो जूल होता है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और जान लीजिए कि एक किलो जूल जो होता है वो थाउजेंड जूल के बराबर होता है। कभी-कभी ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन में आपको पूछा जाता है। तो अभी तक हम लोग क्या-क्या जान गए, energy क्या होता है, काम करने के लिए जो energy लगता है वो क्या होता है, या फिर energy का डेफिनेशन क्या होता है, उसका एसआई यूनिट क्या होता है, कितना टाइप्स का energy है। अभी अच्छा से हम लोग पढ़ेंगे फॉर्म्स ऑफ energy, ठीक है, energy के रूप को। सो गाइस, अभी तक हम लोग कर चुके हैं ऊर्जा, ऊर्जा क्या होता है, ऊर्जा का डेफिनेशन, एसआई यूनिट वगैरह वगैरह, ठीक है। और गाइस हम लोग जानेंगे फॉर्म्स ऑफ energy के बारे में। तो फॉर्म्स ऑफ energy मतलब ऊर्जा के रूप। तो ऊर्जा के रूप में हम लोग सबसे पहले एक ब्रीफ डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें हम लोग इस पॉइंट में किस किस पॉइंट को डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम लोग एक एक पॉइंट को फर्दर और डिस्कस करेंगे डिटेल में। पहला पॉइंट है Kinetic energy, जिसको हिंदी में कहते हैं गतिज ऊर्जा। दूसरा है पोटेंशियल energy, जिसे कहते हैं स्थितिज ऊर्जा। ती-, चौ-, तीसरा है इलेक्ट्रिक energy, जिसे हम कहते हैं विद्युत ऊर्जा। चौथा है हीट energy, जिसे हम कहते हैं उष्मीय ऊर्जा, ठीक है। ये चारों पॉइंट्स जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे तो और भी होते हैं, नाभिकीय ऊर्जा जिसे हम न्यूक्लियर energy कहते हैं, केमिकल, अ, केमिकल energy जिसे हम रासायनिक ऊर्जा कहते हैं। इस तरह से बहुत सारे ऊर्जा के रूप है, लेकिन हम लोग इस, इन चारों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं एक एक पॉइंट को हम लोग पहले पहले एक एक करके अच्छा से डिस्कस कर लेते हैं। स्टार्ट करते हैं हम लोग Kinetic energy से। सो गाइस, अब चलते हैं एक एक पॉइंट को डिस्कस करते हैं। तो पहला पॉइंट है Kinetic energy, जिसे हम हिंदी में कहते हैं गतिज ऊर्जा। तो गतिज ऊर्जा को समझने के लिए आप कई सारे एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, आपके दिमाग में आएगा भी। तो देखिए, जैसे कि, अ, हवा का चलना, ठीक है। जब हवा चलती है तो वो अपने साथ बहुत सारी चीज़ों को उड़ा कर ले जाती है, मतलब कि बोल सकते हैं फिजिक्स के लैंग्वेज में कार्य करती है। और कार्य कब कोई करता है, जब उसके पास energy स्टोर रहता है। तो हवा जब चल रही है तो उसके साथ energy स्टोर है, तभी तो वो अपने साथ पत्तियों को, लकड़ियों को, और अगर अभी आप न्यूज़ पढ़े होंगे तो हाल ही में जो आंधी आया था, जो ज़्यादा अमाउंट में जो हवा आता है, ज़्यादा स्पीड में, ज़्यादा स्ट्रेंथ में, तो वो तो बड़े-बड़े टावर्स को भी अपने साथ उड़ा ले जाती है, ठीक है। तो उसमें क्या है कि ज़्यादा energy स्टोर है। तो क्या इससे पता चलता है कि जो हवा चलती है उसमें भी कहीं ना कहीं कोई energy स्टोर है। उसी के साथ बात कर सकते हैं हम लोग पहियों के बारे में। जैसे कार होता है तो कार जो होता है वो पहियों पर चलता है ना, तो वो जो पहिया है वो मोशन करता है, वो गति करता है, उसी के कारण सारा जो कार है उसके साथ साथ मूव करता है, ठीक है। सिंपल सा बात है। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं जो, अ, गति करते हैं जिसके कारण काम होता है, ठीक है। तो गतिज ऊर्जा को हम लोग ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि जब किसी वस्तु में उसकी गति के कारण जो ऊर्जा निहित होती है उसे हम कहते हैं गतिज ऊर्जा, या फिर बोल सकते हैं Kinetic energy क्या होता है, अ, the energy stored in a body due to the motion of the body, ठीक है, due to the motion of the body.
बॉडी के मोशन में होने की वजह से जो बॉडी में energy स्टोर होगा उसे हम कहते कहेंगे Kinetic energy. सिंपल है, और ये आपको बहुत अच्छे से समझ लेना है क्योंकि आपको आगे चलकर भी Kinetic energy के बारे में पढ़ना पड़ेगा, 11 में 12 में आगे जाकर भी, ठीक है। तो Kinetic energy का जो बेसिक होना चाहिए वो आपको एकदम अच्छे से समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं हवा का चलना, गोली चलना। देखिए गोली जब किसी को आके लगता है तो क्या करता है, ऐसे करके उसे डिस्प्लेस कर देता है, उसे धकेल देता है, गिरा देता है। तो क्या कर रहा है, वो काम कर रहा है ना, तो वो जो गोली है कुछ ना कुछ वर्क डन कर रहा है, तभी तो ये इस बॉडी को डिस्प्लेस कर दे रहा है, ठीक है। इस पर फोर्स लगा रहा है और डिस्प्लेस हो जा रहा है, तो वो काम कर रहा है। तो ये गोली क्या है, जितना दूर से मारा जाएगा उतना दूर हम फेंकाएंगे, ठीक है। तो ये किस पे डिपेंड करता है, उसके गति पे। वो जितना ज़्यादा डिस्टेंस फॉलो करेगा उसमें उतना ही ज़्यादा गति आएगा, ठीक है। और वो जितना जोर से लगेगा वो उतना जोर से हम डिस्प्लेस हो जाएंगे, ठीक है। तो गतिज ऊर्जा का आपको डेफिनेशन पता है कि गतिज ऊर्जा क्या होता है, और आपको अभी एग्जांपल भी पता है। तो अभी चलते हैं इसके इक्वेशन के बारे में बात कर लेते हैं कि गतिज ऊर्जा को हम लोग शो कैसे करते हैं, दिखाते कैसे हैं। सो गाइस अब इसे हम लोग समीकरण के रूप में व्यक्त करने को सीख लेते हैं कि कैसे इसको समीकरण के रूप में देखते हैं। इसके लिए एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए कि कोई एक लकड़ी का ब्लॉक रखा हुआ है, लकड़ी का एक टुकड़ा रखा हुआ है जिसका जो मास है वो m है, ठीक है। और ये एक कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है, ये एक कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है। मान लेते हैं उसका वेलोसिटी जो है वो u है, ठीक है। और ये चलेगा कब, जब इस पर कोई फोर्स होगा। तो मान लेते हैं कि इस पर F फोर्स लगाया गया है, ठीक है। F amount of force m mass पे u वेलोसिटी पे लगाया गया, ठीक है। सिंपल सा बात है। अब ये क्या होगा, ये धीरे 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 इस ये आगे की ओर मूव करना स्टार्ट कर देगा। तो हम लोग बोल सकते हैं कि जब इस पर F अमाउंट ऑफ फोर्स लगा था तब ये कितना काम किया था। अब इसको हम लोग वर्क डन फाइंड कर सकते हैं। मान लेते हैं कि ये जब इस पर मूव किया तो यहाँ से ही होते हुए ये इस अमाउंट तक आ गया। अब ये जो डिस्प्लेस हुआ इस पॉइंट से इस पॉइंट को डिस्प्लेस हुआ, इस अमाउंट ऑफ डिस्टेंस को हम लोग एस से डिनोट कर लेते हैं। तो मान लेते हैं अगर हम लोग इसका अगर वर्क डन फाइंड करें कि इस पर कितना वर्क हुआ, तो आप पिछले वीडियो में मैंने बताया था वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, एफ इंटू एस, और यहाँ पर भी एफ इंटू एस ही हो जाएगा वर्क का फॉर्मूला, क्योंकि एफ अमाउंट ऑफ फोर्स लगा रहा था और डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ था, ये ब्लॉक एस, एस डिस्टेंस वो यहाँ से डिस्प्लेस हुआ था, ठीक है। इतना तो हम लोग बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। लेकिन जब ये यू अमाउंट में था, जब इस यहाँ से स्टार्ट हुआ वेलोसिटी तो ये यू अमाउंट में था, लेकिन धीरे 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 जाते जाते इसका वेलोसिटी क्या होगा, इंक्रीज होगा। और मान लेते हैं यू से इसका अमाउंट कहाँ तक चला गया, इसका जो जहाँ पर रुका वहाँ पर इसका वेलोसिटी कितना हो गया, वी हो गया। स्टार्ट हुआ था यू से और खत्म कितना हो गया, वी पे खत्म हो गया, ठीक है। अब हम लोग को पता है इसका स्टार्टिंग वेलोसिटी यू था और एंडिंग वेलोसिटी इसका वी था, इनिशियल एंड फाइनल, ठीक है। अब हम लोग को क्या है, यहाँ पर हम लोग को मोशन का इक्वेशन जानना जरूरी है। तो हम लोग को मोशन का तीन इक्वेशन पता है, v equals to u plus A T होता है, और एक होता है v square equals to u square plus two A S, ठीक है। और एक क्या होता है, s is equals to U T plus half A T square. कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक।
सो गाइज अभी हम लोग को देखना है कि इन तीनों इक्वेशन में हम लोग किस इक्वेशन का यूज़ कर सकते हैं। तो हम लोग देखेंगे कि हम लोग के पास t यहाँ पर किसी भी, हम लोग के पास किसी भी हालत में t मौजूद नहीं है। इस पूरे समीकरण में हम लोग को कहीं भी t नहीं दिख रहा, तो ना हम इस समीकरण को यूज़ कर सकते हैं ना इस समीकरण को, क्योंकि इसमें भी t है इसमें भी t है, तो ये भी यूज़ नहीं कर पाएंगे, ये भी नहीं। तो यूज़ किसको कर पाएंगे, इसको, क्योंकि इसमें क्या नहीं है, इसमें हम लोग का टी नहीं है। तो हम लोग यहाँ पर करते हैं इसको आगे सॉल्व। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, v square minus U square equals to two A S. इसको सिंपली लिख सकते हैं, you square इधर प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। लेकिन हम लोग को फाइंड करना है क्या, हम लोग को फाइंड करना है एस, क्योंकि एस का वैल्यू हम लोग यहाँ पर पुट करेंगे। इसको मान लेते हैं इक्वेशन वन बना देते हैं, ठीक है। एस का वैल्यू हम लोग को यहाँ पुट करना है, तो हम लोग एस फाइंड करेंगे। एस क्या हो जाएगा, v square minus U square by two A. इसको मान लेते हैं इक्वेशन वो टू दे दिए, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, एस का वैल्यू इक्वेशन वन में पुट करते हैं, ठीक है। अब इसको पुट करने के लिए सबसे पहले हमको मिटाना पड़ेगा थोड़ा सा। सो गाइस अब हम लोग इक्वेशन टू का वैल्यू इक्वेशन वन में पुट करते हैं, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, W is equals to क्या हो जाएगा, F into V square minus U square by two A. कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग को पता है जो हम लोग का मोशन का पहला इक्वेशन होता है या फिर मोशन का जो हम लोग फर्स्ट लॉ होता है, उसमें हम लोग को पता है एफ जो होता है वो किसके इक्वल होता है, वो होता है एम ए के इक्वल्स टू, ठीक है। तो एम के जगह, एफ के जगह पे हम लोग एम ए रख सकते हैं, ये V square minus U square by two A वैसा का वैसा ही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एम और ए और ए क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। आगे करते हैं हम लोग, देखते हैं डब्ल्यू इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, M into V square by U square by two. अगर हम लोग वन बाई टू को कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा, M one by two M हो जाएगा और ब्रैकेट में बच जाएगा V square minus U square. लेकिन एक कंडीशन है कि जब अगर मान लेते हैं जो हम लोग का ब्लॉक है वो स्टार्टिंग में जीरो वेलोसिटी में था, इसका मतलब यू जो था जीरो था, यहाँ पे लिख देते हैं hence u is equals to zero, इसलिए बोल सकते हैं कि वन बाई टू एम, अगर you zero हो जाएगा तो वी स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर, जीरो का स्क्वायर तो जीरो हो जाएगा, v square minus zero v square. तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो वर्क डन होगा वो कितना होगा, हाफ एम वी स्क्वायर। या फिर इसी को हम लोग Kinetic Energy के फॉर्म में कैसे लिखते हैं, इसको ऐसे लिखते हैं ई के, ई के का मतलब kinetic energy is equals to कितना हो जाएगा, हाफ एम वी स्क्वायर। सो ये जो था ये था Kinetic Energy का इक्वेशन, कैसे Kinetic Energy फाइंड करते हैं। अच्छा, इससे हम लोग को पता चलता है कि Kinetic Energy किस किस पॉइंट पे डिपेंड करता है। तो ये करता है मास पे डिपेंड करता है बॉडी का और वेलोसिटी पे, ठीक है, इन दोनों चीज़ों पर डिपेंड करता है हम लोग का Kinetic Energy, ठीक है। तो अगले वीडियो में गाइस, इस वीडियो में इतना ही रखते हैं ताकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। अगले वीडियो में न्यूमेरिकल्स भी करेंगे हम लोग Kinetic Energy का और इस पॉइंट को और अच्छे से कुछ एग्जांपल लेके समझेंगे। तब तक के लिए अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा तो एक बार उसको रिवाइज कर लो, और अगर ये वीडियो में कहीं भी आपको प्रॉब्लम लग रहा है तो प्लीज़ comment down करो या फिर डिस्क्रिप्शन में मेरा पर्सनल व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, अगर आप मेरे को पर्सनली क्वेश्चन पूछना चाहते हो, डाउट पूछना चाहते हो तो प्लीज़ पूछ सकते हो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। और अगर ये playlist आपको पसंद आए तो इस playlist को भी आप सेव कर लीजिए अपने, अ, अपने अकाउंट में, ताकि आपको जब मन करे आप देख सको इसे। तो फिर अगले वीडियो में मिलते हैं गाइस, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो और बाय।